भैया JEE Mains और JEE advanced तो दे रहा हूं, बट ये क्रैक हो ही जाएगा इसकी कोई गारंटी तो नहीं, बट इंजीनियरिंग तो करनी है ना। इसलिए इस वीडियो में हम बात कर रहे होंगे top 5 engineering entrance exams apart from JEE Mains, यानी कि ऐसे 5 entrance exam JEE Mains के अलावा जो कि तुम्हें INDIA के टॉप इंजीनियरिंग कॉलेजेस में एडमिशन दिला सकते हैं। तो इसी बीच तुम्हारे सामने सबसे पहला जो रेनाउंड एग्जाम आता है कौन सा, गेस करो, BITSAT. BITSAT इस एग्जाम को देकर तुम BITS Pilani और उसके अदर कैंपसेज में एडमिशन ले सकते हो। इसके बारे में मुझे नहीं लगता और कुछ चीजें बताने की जरूरत है। इसकी फी थोड़ी ज्यादा है, लेकिन यार पैकेजेस उससे भी ज्यादा हैं। हमारा सेकंड entrance exam आता है COMEDK. COMEDK से तुम कर्नाटका के 190 प्लस टॉप इंजीनियरिंग कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो, बट ये सिर्फ कर्नाटका वालों के लिए ही नहीं, ऑल ओवर द INDIA के बच्चे इसमें अपीयर कर सकते हैं। ये तुम्हारा अराउंड जून के आसपास इसका एग्जाम होता है। हमारा थर्ड एग्जाम है MHTCET। MHTCET Maharashtra government conduct कराती है। इसमें तुम महाराष्ट्र के top private plus government colleges में एडमिशन ले सकते हो। अगेन ये सिर्फ महाराष्ट्र वाले बच्चे नहीं, ऑल ओवर द INDIA के बच्चे इसमें अपीयर कर सकते हैं। हमारा फोर्थ entrance exam है VITEEE। VITEEE तुम्हें VIT Vellore और उसके जितने भी कैंपसेज हैं उसमें एडमिशन दिला सकता है। ये VIT के खुद के पर्सनल एग्जाम्स होते हैं, तो इसमें यार जरूर से जरूर बैठना, क्योंकि VIT के एक बार NIRF ranking check करना। BITS Pilani के बाद VIT second most trusted private engineering college है INDIA में। हमारे इस टॉप 5 entrance exam की लिस्ट में पांचवें और लास्ट पोजीशन पर है SRMJEEE, SRMJEEE। इससे तुम SRM Institute of Technology में एडमिशन ले सकते हो और यार ये भी INDIA का एक बहुत ही पॉपुलर इंजीनियरिंग कॉलेज है। अब ये तो सारे टॉप entrance exams हैं, यानी कि इसकी कट ऑफ भी बहुत ज्यादा जाएगी, लेकिन क्या करें अगर इतना प्रिपरेशन नहीं है, इतने नंबर नहीं ला सकते, तो कुछ जनरल यूनिवर्सिटीज है जैसे कि Chandigarh University, LPU, इन सारे कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो। अब इनके packages in top engineering colleges वाले के जितने तो नहीं जाएंगे, लेकिन हाँ जो लोकल इंजीनियरिंग कॉलेजेस है उनसे तो अच्छी मिल जाएंगी तुम्हें, और एक्सप्लोर करने के लिए यहाँ बहुत ज्यादा वैरायटी भी मिलेगी तुम्हें। तो इन सारे कॉलेजेस को भी ऑप्शन में लेकर चल सकते हो अगर तुम्हारी प्रिपरेशन उतनी अच्छी नहीं है। Chandigarh University का फिर एंट्रेंस टेस्ट क्या है, CUCET, Chandigarh University common entrance test. और है तुम्हारे पास LPU, Lovely Professional University का LPUNEST। तो यार इस वीडियो में हमने बहुत सारे पॉपुलर engineering entrance exams के बारे में बात कर ली है अपार्ट फ्रॉम JEE Mains। तो उम्मीद है तुम इनमें से कुछ के तो फॉर्म फिल करोगे अगर तुम्हारी प्रिपरेशन उतनी अच्छी नहीं चल रही है, और अगर प्रिपरेशन अच्छी चल भी रही है तो जस्ट फॉर सेफ साइड इनमें से कुछ टॉप engineering entrance exams के फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अगर वीडियो पसंद आई तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब दिल खोल कर करना, और अगर कुछ दिल की बातें कुछ मन की बातें लिखकर बतानी हो या पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन तुम्हारे लिए तो है। So thank you for watching this video. Good bye, nice day, wish you all the best for future, enjoy your journey.